लेकिन ऐसे ग्रंथों में भी उस परमात्मा के लिए कितना अपनापन बताया है। वेद में कहा, वेद के एक मंत्र में कि अस्माकम अस्तु केवल, हे परमात्मा हमारे तो केवल आप हैं। आज हमारे लिए ऐसा नहीं है, हमने कभी अब तक ये नहीं माना, अभी तक ये नहीं सोचा कि हे राज्य हमारे केवल आप हैं। हमारे लिए तो राज्य सातवें आठवें नंबर पर आते हैं। दुनिया के सभी रिश्तेदारों के, सभी संबंधियों की लिस्ट जब हम बनाने लगते हैं तो सबसे आखिर में राज्य का नाम होता है। कि अगर मान लो कहा जाए कि हमारी जो सबसे ऊपर की प्रायोरिटी की जो लिस्ट है, प्राथमिकता की जो सूची है, उसमें से एक तरफ से नाम काटते रहें कि इसके बिना आपका काम चल सकता है या ये आपके जीवन में नहीं रहेगा, उस तरह से लिस्ट हम बनाते जाएं तो हम सबसे पहले नंबर पर, जहां तक अभी तक की जो रहनी है हमारी, उस हिसाब से कहें तो हम राज्य को पहले नंबर पर हटाएंगे कि परमधाम में तो है ही, यहाँ क्या ही फर्क पड़ जाएगा, हम तो, हमें तो वैसे परमधाम ही जाना है, चलो अभी माया में है तो माया के संबंध को निभा लेते हैं, ऐसा हम करते हैं। तो हमारे पहले नंबर पर कोई और होता है, दूसरे तीसरे नंबर पर राज्य कहीं अंतिम सूची में आते हैं। लेकिन यहाँ इस प्रसंग में वैसे तो शोभा दी है ललिता सखी को, और कहने वाले वैसे राज्य ही है, ललिता सखी का भाव यहाँ पर व्यक्त हो रहा है, जो कह रहे हैं कि वारी रे वारी मेरे प्यारी, वारी रे वारी, कि हे मेरे प्यारे, मैं आपके ऊपर न्योछावर होती हूँ, बलिहारी जाती हूँ। अब जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि पहले वारी शब्द कहा समर्पण के लिए और प्यारे शब्द कहा मेरे प्यारे शब्द कहा अधिकार के लिए। इससे क्या साबित होता है? पहले कोई भी शब्द हो, कई बार लोग कहते हैं कि शब्दों से क्या फर्क पड़ता है। ये जो शब्द है इस प्रसंग में, ये दर्शाता है कि पहले कर्तव्य पालन होता है। कहते हैं ना, अधिकार और कर्तव्य दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं। जहां अधिकार होता है वहां कर्तव्य भी जुड़ा होता है। जैसे एक उदाहरण के लिए, प्रधानमंत्री कोई बन जाए, उसको कितना बड़ा अधिकार मिलता है, राष्ट्रपति बन जाए उसको कितना बड़ा अधिकार मिलता है, लेकिन उनके साथ में कर्तव्य भी जुड़ा होता है कि आपको राष्ट्र का सही ढंग से संचालन करना है। यदि नहीं करते तो अगली बार जनता ही उनको हटा देती है पद पर से। तो यहां पर भी जो राज्य के लिए, राज्य के प्रति जो अधिकार है प्रेम का, उसको पाने के लिए पहले कर्तव्य का पालन करना पड़ता है। वो कर्तव्य कौन सा? समर्पण का, कुर्बानी का। इसलिए पहले कहा वारी रे वारी, कि मैंने अपना सब कुछ समर्पित कर दिया है आपके चरणों में, अब आपके ऊपर मेरा अधिकार है। जैसा खटरितु की वाणी में श्री इंद्रावती जी ने राज्य के लिए क्या कहा, पहले उन्होंने अपना सर्वस्व समर्पित किया, जैसा कि वो कलश में कहती हैं कि मैं तो अपना दे रही, पर तुम ही राखियो जीव, बल दे आप खड़ी करी, कछु कारज अपने पियो। कि मैंने तो अपना सर्वस्व आपके लिए समर्पित कर दिया था, लेकिन हाँ आपने ही बल दे करके, अपनी शक्ति, अपना बल दे करके मुझे इस तन में रखा, मुझे जीवित रखा, क्योंकि आपको मेरे माध्यम से अपना कार्य करवाना था, सेवा का कार्य कराना था। तो पहले उन्होंने अपना सर्वस्व समर्पित किया, उसके बाद अधिकार कौन सा लिया उन्होंने? खटरितु में इंद्रावती जी कहते हैं कि राज्य, मेरे हृदय रूपी पिंजड़े में मैंने आपको तोता बना करके रखा है, अब मैं अपने हृदय में अपने प्रेम के मीठे मीठे अंगूर आपको खिलाऊंगी। वे इससे भी और आगे बढ़ते हुए कहती हैं कि हे राज्य, अब तक आप मुझसे छिपते रहे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब मैं जैसा नाच नचाऊंगी आपको वैसे ही नाचना पड़ेगा। अब आप मेरे प्रेम के वशीकरण रूपी डोरी के, वशीकरण रूपी धागे के वश में हो गए हैं। इंद्रावती जी कहती है कि हवे जेम नचवूं तेम नाचो मारा वाला, आव्या इंद्रावती ने हाथ, ते वशीकरण ने डोरिये बांधूं जेम देखे सहु साथ। कहते हैं कि मैंने आपको प्रेम के वशीकरण की डोरी में बांध लिया है, लेकिन यह अधिकार उन्होंने कब लिया? जब हफ्से में विरह में तड़प के अपना सर्वस्व समर्पित किया। कहते हैं हाड़ हुए सब लकड़ी, सिर श्रीफल विरह अगिन। जब सिर सूख करके नारियल के जैसा हो गया, हड्डियाँ लकड़ी की तरह होने लग गई, तो इस अवस्था में, विरह की उस अवस्था में जाकर के उन्होंने अपने हृदय में युगल स्वरूप का साक्षात्कार किया और उसके बाद उन्होंने अधिकार लिया। आज हम क्या करते हैं कि पहले अधिकार चाहते हैं कि राज्य हमें दर्शन दे दे, राज्य हमारा ये काम कर दें, वो काम कर दें, और यहाँ तक कि वो सारे काम आत्मजागृति से संबंधित होते तब भी माने जाते कि चलो राज्य से हम प्रेम मांग रहे हैं, जैसा इंद्रावती जी ने मांगा कि प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा, फेर फेर मांगो फेर। लेकिन हम तो क्या मांगते हैं कि राज्य, स्वामी जी एक दृष्टांत देते हैं ना कि सरकार श्री किसी गाँव में पहुंचे गुजरात के ही, तो वहाँ किसी सुंदर साथ ने कहा कि सरकार श्री मेरी भैंस ना दूध कम देती है, आप आशीर्वाद दीजिए कि मेरी भैंस दूध ज़्यादा देने लग जाए। परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी, जिनको हम बड़े महाराज जी के नाम से जानते हैं, उनके पास एक बार बनारस माता जी पहुंचे, जिनको सब बनारस बहन कहते थे। तो माता जी ने कहा कि महाराज जी आप तो सबकी इच्छा पूर्ण कर सकते हैं, तो इतना सारा सुंदर साथ है जो राज्य को पाना चाहता है, राज्य का दर्शन करना चाहता है, आप सबको दर्शन क्यों नहीं करा देते? महाराज जी ने कहा कि बनारसो तुम्हें नहीं पता, यहाँ राज्य को कोई कोई नहीं चाहता है, यहाँ सब अपनी अपनी माया चाहते हैं, यहाँ सब मायावी इच्छा पूरी करना चाहते हैं। नहीं, माता जी को लगा कि नहीं, शायद ऐसा नहीं है, सुंदर साथ तो कितना राज्य के सामने आकर के बैठे रहते हैं, प्रार्थना करते रहते हैं, मेहर सागर लेकर के बैठे रहते हैं। कई बार तो हम भी प्रार्थना करते हैं कि पिया जी धनी जी खेल को बस करो, हमें ले चलो ले चलो। अच्छा, राज्य अचानक से सामने आ जाए, मान लेते हैं कि अभी चर्चा चल रही है, चर्चा के बीच में राज्य हमारे सामने आकर के कहने लग गए कि यहाँ जितने सुंदर साथ बैठे हैं कि चलो आपका तन छूट जाएगा, लेकिन आपकी जो सुरता है वो मेरे चरणों में पहुंचेगी गुम्मट जी में, बाकी सब सुंदर साथ को भी मैं जगा लूंगा धीरे धीरे करके। यदि राज्य ऐसी किसी तरह की शर्त रखते हैं तो चलने के लिए कितने लोग तैयार हैं? या फिर हमारे मन में आएगा कि राज्य आज तो हमने भैंस को घास भी नहीं डाला, जल्दी जल्दी में आ गए हैं। किसी के मन में हो कि हमारे बच्चे अभी दिवाली का त्यौहार है, आने वाले हैं, ऐसा कुछ तो नहीं है, हमारे घर में आज भाई दूज है तो भाई घर, तो हम भी प्रार्थना करते हैं कि पिया जी धनी जी खेल को बस करो, हमें ले चलो ले चलो। अच्छा, राज्य अचानक से सामने आ जाए, मान लेते हैं कि अभी चर्चा चल रही है, चर्चा के बीच में राज्य हमारे सामने आकर के कहने लग गए कि यहाँ जितने सुंदर साथ बैठे हैं कि चलो आपका तन छूट जाएगा, लेकिन आपकी जो सुरता है वो मेरे चरणों में पहुंचेगी गुम्मट जी में, बाकी सब सुंदर साथ को भी मैं जगा लूंगा धीरे धीरे करके। यदि राज्य ऐसी किसी तरह की शर्त रखते हैं तो चलने के लिए कितने लोग तैयार हैं? या फिर हमारे मन में आएगा कि राज्य आज तो हमने भैंस को घास भी नहीं डाला, जल्दी जल्दी में आ गए हैं। किसी के मन में हो कि हमारे बच्चे अभी दिवाली का त्यौहार है, आने वाले हैं, ऐसा कुछ तो नहीं है, हमारे घर में आज भाई दूज है तो भाई घर आने वाले हैं टीका लगाने के लिए, दुनिया भर की चीजें। अच्छा, इतना भी नहीं होगा तो बोलेंगे राज्य बस पांच मिनट का टाइम दे दीजिए, घर वालों को एक बार मैसेज तो कर ले कि राज्य के पास जा रहे हैं, या एक बार फोन पर बात कर ले अपने कोई प्रिय व्यक्ति से। तो अब महाराज जी ने कह तो दिया, बनारस माता जी मानी नहीं, तो महाराज जी ने कहा कि अच्छा ठीक है, आपको लगता है कि सुंदर साथ राज्य चाहता है तो एक बार परीक्षा लेके देख लेते हैं। आप सुंदर साथ को ये मत कहना कि महाराज जी राज्य दिखाने वाले हैं या राज्य का दर्शन कराने वाले हैं, आप बस ये कहना कि आपके मन में जो भी इच्छा हो महाराज जी पूरी कर देंगे। अब अगले दिन सुंदर साथ बारी बारी से आता है, माता जी बैठी हुई हैं देखने के लिए कि कौन क्या मांगता है। अब सुंदर साथ आता है, कोई आके कहता है कि महाराज जी, वहाँ की उस तरफ की भाषा में कि हमारी बहू हमारे तो बहुत लड़े हैं, मतलब मेरी बहू मुझसे लड़ती है, आप इतनी कृपा कर दीजिए कि मेरी बहू मुझसे लड़ना बंद कर दे। कोई कहता है कि मेरे बेटे को नौकरी नहीं लगी है, नौकरी लगा दीजिए। कोई कहता है कि हमारा व्यापार ढंग से नहीं चल पा रहा है, व्यापार ढंग से चला दीजिए। बड़े महाराज जी भी क्योंकि स्वयं अपने ऊपर कभी नहीं लेते थे, वो सबको कहते गए कि सदगुरु महाराज की कृपा से सब ठीक होता जाएगा। अब सबको आशीर्वाद भी दे दिया। बाद में अब बनारस माता जी खुद भी सिर पकड़ करके रह गई होंगी कि मैं तो क्या समझती थी सुंदर साथ को कि राज्य को चाहते हैं, लेकिन राज्य को कोई नहीं चाहता।
तो हम कहने को भले ही गायन कितनी भी बार बार गायन कर लें इसका वाणी का, लेकिन केवल गायन करने से, केवल इस चौपाई को याद करने से राज्य के प्रति वो अधिकार हमें नहीं मिलने वाला है। पहले तो हमें अपने कर्तव्य का पालन करना होगा। इससे ऊपर की चौपाई में भी महाराजा छत्रसाल जी ने श्री जी के ऊपर सर्वस्व समर्पण करके दिखाने का प्रसंग है कि छत्रसाल तीन ऊपर तन मन धन कुर्बान। और छत्रसाल जी ने तो यहाँ तक भी कह दिया कि श्री जी के स्वरूप पर जो ईमान लेकर के आएगा, मैं तो उस पर भी अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तैयार हूँ। श्री जी पर तो न्यौछावर किया ही, कहते हैं कि जो उन पर ईमान लाएगा मैं उन पर भी अपना सर्वस्व न्यौछावर करूंगा। और इस समर्पण की वजह से श्री छत्रसाल जी को भी अधिकार मिला कि उन्हें सुंदर साथ में अमीरुल मोमिनीन अथवा ब्रह्म सृष्टियों का सरदार कहा गया, ब्रह्म सृष्टियों में मुख्य ब्रह्म सृष्टि कहा गया। यहाँ ललिता सखी ने भी वैसी ही कुर्बानी करके दिखाई और कहा कि वारी रे वारी मेरे प्यारे वारी रे वारी। उनके अंदर परमधाम की वासना को देखते हुए, क्योंकि प्रसंग तो आप सबको पता ही है, श्री जी जब मेरता पहुंचे थे, ललिता सखी बाहर शारीरिक रूप से थोड़ी कुबड़ी थी, देखने में इतनी सुंदर नहीं दिखती थी। राज्य के लिए प्रेम बहुत था, लेकिन कहीं ना कहीं मन में, उनके मन में भी चिंता थी और उनके घर के सदस्यों के मन में भी चिंता थी, क्योंकि स्त्री अपने सौंदर्य को लेकर के बहुत ही ज्यादा सजग रहती है, सावधान रहती है। ये बात सुनने में मजाकिया सा लगता है, लेकिन ये सच है कि जब आप बाजार जाते हैं तो आज का जो मार्केट है उसमें सत्तर प्रतिशत बाजार स्त्रियों के लिए होता है, चाहे वो सौंदर्य प्रसाधनों का हो, चाहे वो मेकअप से लेकर के हो, चाहे वस्त्रों से लेकर के हो। बाकी पुरुषों के लिए तो तीस परसेंट के लगभग ही मार्केट है, है ना। तो विशेष रूप से स्त्रियां सौंदर्य के प्रति ज्यादा सजग होती हैं और अपने आप को असुरक्षित भी महसूस करती हैं। जैसे उदाहरण के लिए किसी स्त्री ने यदि दो हज़ार की साड़ी पहनी होगी, दो हज़ार तो काफी बड़ी रकम है ना, तो उससे उसको खुशी होगी। लेकिन यदि उसने सामने वाली दूसरी स्त्री के पास में चार पांच हजार की साड़ी देख ली तो अब उसको लगेगा कि नहीं मुझे तो चाहिए, है ना। और विशेष रूप से क्योंकि मैंने बहुत सारी बहनों को देखा है, माताओं को देखा है, उनके वार्डरोब कपड़ों से भरे रहते हैं, मतलब चेंज करके पहने, हर दिन एक कपड़ा पहने तभी महीने भर बाद भी दूसरे कपड़े की बारी नहीं आती होगी, लेकिन उसके बावजूद भी बाहर निकलना हो तो उनका एक बहाना होता है कि मेरे पास तो कपड़े ही नहीं है, है ना। तो इसका कारण यह मनोवैज्ञानिक रूप से सौंदर्य के प्रति ज्यादा सजग रहती है, क्योंकि उनको लगता है क्योंकि समाज, इसका कारण ऐसा नहीं कि इसमें सिर्फ स्त्री का दोष है, ऐसा नहीं है। इसका कारण यह है कि भारत या ये जो समाज है वर्तमान, वो पितृसत्तात्मक समाज रहा है और पुरुष चूंकि सौंदर्य के प्रति ही तो व्यक्ति आकर्षित होता है। अब महिला को ऐसा लगता है, स्त्री को ऐसा लगता है कि चूंकि उसको जिस घर में जाना है वहां आज का जो समाज है भले ही बहुत अधिक पढ़ लिखा है, पढ़ा लिखा है, फिर भी क्या होता है कि लड़की भी कितनी अच्छी पढ़ी लिखी हो, मास्टर्स ही क्यों ना किया हो, लेकिन घर वाले विशेष रूप से सास ससुर या और घर वाले या जहां तक संभव है पति भी चाहता है कि स्त्री नौकरी ना करे, स्त्री कमाई ना करे, अधिकांश आज का समाज भी, क्योंकि उसको लगता है कि कोई मुझे ये ना कहे कि पत्नी की कमाई खाता है। अब वहां फिर बहुत सारी बातें होने लगती है, तो इसलिए स्त्रियों को कमाने नहीं दिया जाता है। तो अब स्त्री के पास क्या बचा एक सुरक्षा के रूप में कि कमाती वो है नहीं, आर्थिक रूप से वो सुरक्षित नहीं है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी उसके पास नहीं है। अगर वो दिखने में भी सुंदर नहीं होगी तो स्त्री को लगेगा, लगता है कि मेरे से विवाह कौन करेगा, पहला ये मा-, एक मानसिक कारण है। दूसरा कि मैं क्योंकि खुल करके बात कर रहा हूँ एक धार्मिक मंच से, फिर भी ये सामाजिक तथ्यों पर भी मैं बात कर रहा हूँ कि स्त्री को लगता है कि यदि मैं सुंदर न दिखूं, और ये सच है, कोई माने ना माने, एक असुरक्षित, असुरक्षा रहती है कि यदि मैं सुंदर नहीं दिखी और मेरा जो पति है वो कोई और स्त्री सुंदर दिखी तो दूसरे के प्रति आकर्षित हो सकता है, ऐसा लगता है।
इस वजह से, और इसमें बहुत हद तक सच्चाई भी होती है। तो इसलिए प्रत्येक स्त्री सौंदर्य के प्रति ज्यादा संवेदनशील रहती है। अब ललिता सखी के विषय में भी घर वाले सोचते थे कि अब ऐसी है, कुबड़ी है, इसके साथ विवाह कौन करेगा, यदि करेगा तब भी कौन करेगा, या तो जो इनके जैसा ही होगा, शारीरिक रूप से कोई अशक्त होगा वो विवाह करेगा, या फिर हो सकता है क्योंकि ललिता सखी के जो परिवार वाले थे वो काफी धनाढ्य परिवार था, अमीर परिवार था, तो ये भी हो सकता है मन में कि कोई व्यक्ति शादी करेगा तभी या तो पैसों के लिए करेगा, क्योंकि एक हृदय की स्वच्छता को देख करके आत्मिक प्रेम कौन करता है दुनिया में, बहुत कम लोग होते हैं जो लगाव रखते हैं। तो इसलिए सभी लोग चिंतित थे। अब चूंकि श्री जी तो साक्षात अक्षरातीत हैं, वो किसी ब्रह्मात्मा की चिंता को अगर नहीं जानेंगे तो कौन भला कोई कैसे जानेगा। उन्होंने क्या किया, जब वो स्नान कर रहे थे, ललिता सखी भी पास में थी, उन्होंने हंसी मजाक में जल छिड़क दिया और फिर क्या हुआ, उनकी जो शारीरिक बाह्य कुरूपता थी वो पल भर में सुंदरता में बदल गई। अब ये एक तरह से चमत्कारी लीला ही है, आड़िका लीला जिसको कहते हैं। अब सब लोगों को लगा, क्योंकि वाणी तो अवतरित उस समय में हो रही थी, होने के क्रम में थी, सब सुंदर सा तो वाणी पढ़ा लिखा नहीं था, सबके मन में क्या आया कि द्वापर युग में श्री कृष्ण जी ने एक तो जो कुब्जा है उसका, उसकी कुरूपता को समाप्त करके उसको सुंदर बनाया था, तो बहुत सारे लोगों ने देखा कि ये उसी तरह की चमत्कारी लीला हो रही है। तो कुछ तो राज्य की पहचान करके श्री जी से जुड़े, कुछ उस चमत्कारी लीला के माध्यम से श्री जी से जुड़े। अब ललिता सखी भी, उन्होंने क्या सोचा कि इस स्वरूप ने मेरी सिर्फ बाह्य कुरूपता को दूर नहीं किया है, तारतम्य वाणी के माध्यम से मुझे मेरी आत्मिक पहचान करा करके मेरे अंदर जो आंतरिक कुरूपता थी उसको भी समाप्त किया। अब उस प्रसंग में हम आगे आते हैं। तब ललिता सखी ने श्री जी के स्वरूप की पहचान करके कहा कि वारी रे वारी मेरे प्यारे, वारी रे वारी, और आगे कहते हैं टूक टूक कर डारो यातन ऊपर कुंज बिहारी। परम धाम के कुंज निकुंज वन में विहार करने वाले अक्षरातीत धामधनी श्री राज्य के ऊपर मैं अपना सर्वस्व, टूक टूक करने का मतलब कि टुकड़े टुकड़े कर देना, सब कुछ समाप्त कर देना, कि मैं अपना सर्वस्व समर्पित करती हूँ और जिसके ऊपर मुझे फिदा होना है, कुर्बान होना है, वो स्वरूप कैसा है, कहते हैं सुंदर स्वरूप श्याम श्यामा जी को। फिर फिर जाऊं बलिहारी। श्याम श्यामा जी युगल स्वरूप श्री राज श्यामा जी जो कि सुंदर स्वरूप है, उससे सुंदर और कोई नहीं है। इस संसार में संसार की सुंदरता को देख करके हम मंत्रमुग्ध हो जाते हैं, मोहित हो जाते हैं, लेकिन कहा जाता है कि इस संसार में जो सबसे अधिक सुंदर है उससे करोड़ों गुना ज्यादा सौंदर्य स्वर्ग वैकुंठ के देवी देवताओं के पास है। उनसे करोड़ों गुना ज्यादा सौंदर्य वैकुंठ में है, वैकुंठ से करोड़ों गुना अधिक सौंदर्य बेहद योग माया के ब्रह्मांड में है, और योग माया से अनंत गुना अधिक सौंदर्य परम धाम में है। तो उससे सुंदर भला कोई कैसे हो सकता है। जब हम राज्य का श्रृंगार पढ़ते हैं, शाम को स्वरूप पढ़ते हैं, तो क्या कहते हैं पहली चौपाई में ही, स्वरूप सुंदर सनकोल सकोमल, कि वो स्वरूप कैसा है, सुंदर स्वरूप है। अथर्ववेद में उस ब्रह्म को, उस परमात्मा को स्वरूप कृत्नुम कहा है, अर्थात सौंदर्य का निर्माता, जिसने सौंदर्य को भी बनाया है। सोचे वो स्वयं कितना सुंदर होगा। तो ऐसे सुंदर स्वरूप वाले युगल स्वरूप के ऊपर मैं बार बार बलिहारी जाती हूँ। इन दो स्वरूपों दया करी मुझ पर नजर तुम्हारी। आपने मुझ पर कृपा करके अपनी अमृतमयी नजर, अपनी अमृतमयी दृष्टि, अपनी कृपा दृष्टि, मेहर की दृष्टि की वर्षा की, और मेरे कुरूपता को आपने समाप्त किया। और वो कुरूपता का मतलब सिर्फ बाह्य कुरूपता से नहीं है, ऐसा नहीं कि वो आंतरिक रूप से कुरूप थी, लेकिन हम सभी सुंदर साथ को प्रबोधित करने के लिए कि वो कुरूपता क्या है।
कहती हैं कि इन जहर जिमी से कोई न निकसिया, अमल चढ़ियो अति भारी। अमल किसको कहते हैं? नशा। माया का नशा कुछ ऐसा है हम पर चढ़ा हुआ कि इससे हम निकल नहीं पा रहे हैं। ये जो संसार है, एक तो जहर है और ऊपर से नशा। सिर्फ सामान्य जहर हो तो कोई व्यक्ति क्या करता है कि उसको पता चलता है कि मुझमें जहर का असर हो रहा है तो उससे बचने का प्रयास कर सकता है। लेकिन अब जहर वो भी नशीला हो तो पता चलने के बावजूद भी वो कोई प्रयास कर ही नहीं सकता, क्योंकि नशे का भी असर है। तो ये संसार भी कुछ ऐसा ही नशा है कि इसमें पता है कि जहरीला है, लेकिन फिर भी इस जहर से बचने के लिए हम उपाय नहीं कर पा रहे थे अब तक। इसलिए क्या हो रहा था, बार बार जन्म लेना है, बार बार मरना है। अच्छा, ऐसा कौन होगा जिसको पता नहीं है कि दुनिया की वास्तविकता क्या है? ऐसा कौन होगा जिसको पता नहीं होगा कि दुनिया में जो पैदा हुआ है उसको मरना पड़ेगा? लेकिन फिर भी काम तो हम कैसे कर रहे थे, जैसे कभी हम जाएंगे ही नहीं। वाणी कहते हैं ना, मेरी मेरी करते दुनी जात है, बोझ ब्रह्मांड सिर लेवे, पाँव पलक का नहीं भरोसा, तो भी सिर सर्जन को न देवे। तो पता था कि बार बार जन्म होता है। गीता सब पढ़ते आ रहे थे कई वर्षों से, पिछले पांच हजार वर्षों से गीता पढ़ रहे थे लोग, जिसमें कृष्ण जी ने कहा कि जात से ही ध्रुव मृत्यु, जो जन्म लिया है उसका मरना निश्चित है। लेकिन फिर भी हम काम कैसा कर रहे थे कि हम तो यहाँ हमेशा के हैं। वाणी कहती है ना, तुम आइया छल देखने, भील गैया माहे छल, छल को छल न लागही ओ लहरी ओ जल। तो हम इस संसार में जो ब्रह्मात्माएं भी आई तो जिस जीव के ऊपर बैठी वो इस तरह से कार्य करने लगे जैसे कि हम इस माया के ही अनादिकाल से इस माया के ही हैं ऐसा। तो ललिता सखी सबको समझाते हुए कहती हैं कि माया का बहुत ही जोरदार नशा चढ़ा है जहरीली इस जमीन का। और मैंने देखा, कहते हैं मुझ देखते सैयल मेरी कईयों जीत के बाजी हारी। सवाल यह है कि नशा कौन सा? माया का नशा ऐसा कह करके हर कोई सुना तो देता है, लेकिन माया का नशा किसको कहा जाए? आप किसको माया कहेंगे? परिवार वालों को कि घर परिवार माया है ऐसा कहेंगे, या धन संपत्ति पैसे को माया कहेंगे? तो माया क्या है फिर? जहर क्या है? क्योंकि यदि आप कहें कि परिवार माया है तो हमने बहुत सारे ऐसे भी लोगों को देखा है जो परिवार को तो छोड़ देते हैं लेकिन फिर भी माया से छूट नहीं पाते, और बहुत सारे ऐसे भी देखे जो परिवार में रहते हुए भी माया से मुक्त रहते हैं, जैसे कमल कीचड़ से अलग रहता है, है ना। कबीर जी परिवार में थे फिर भी संसार से ऊपर थे। महाराजा छत्रसाल जी लौकिक भाव से देखें तब भी उनकी तीन पत्नियां तो थी, बच्चे भी थे, लेकिन फिर भी माया से बचा कैसे जाए माया में रहते हुए भी, वो तो उन्होंने दिखा है ना। जब केसरबाई जी का एक दृष्टांत हम सबने कई बार सुना होगा कि जब वे पन्ना पहुंची, उन्होंने देखा कि छत्रसाल जी तो दरबार में बैठे हुए और नर्तकियों का नृत्य देख रहे हैं। केसरबाई जी ने नाक पकड़ करके इशारा किया कि छत्रसाल जी तो आप तो नाक तक माया में डूबे हुए हो, क्योंकि आप नाच देख रहे हो। छत्रसाल जी ने पैर के अंगूठे से जमीन को दबाया और उस तरफ इशारा किया और कहा कि नहीं, भले ही मैं माया में हूं लेकिन माया को मैंने पैर, पैरों के नीचे दबा रखा है। तो कुछ ऐसे भी होते हैं। इसका मतलब क्या है कि केवल परिवार में रहना माया नहीं है और केवल परिवार को छोड़ना माया से मुक्ति भी नहीं है। इसी तरह से यदि हमें लगता है कि पैसा, धन इत्यादि माया है, तो राजाराम झांझन भाई को देखें हम, श्री जी जब से मेरता पहुंचे और मेरता से निकलने के बाद पन्ना जी पहुंचे, उसके बाद भी अगले तीन वर्षों तक सत्रह सौ तिरालीस तक राजाराम और झांझन भाई तो माया में संसार में ही थे, माया का काम कर रहे थे, कमा रहे थे, लेकिन उस धन को वो क्या कर रहे थे, सेवा के लिए बीतक कहती है ना, खर्ची पाती इनकी पहुंचत लड़ाई मैंने पतली कमली ओढ़न की आवत थी उतसे, उतसे मतलब वहां मेरता से आती थी। तो वो संसार में थे, पैसा कमाते थे, फिर भी उनको उस पैसे का मोह नहीं था। और वहीं मुकुंद दास जी घर बार छोड़ करके तो निकले, लेकिन उनकी बसनी में, मतलब उनके गांठ में, उनकी थैली में चार सौ रुपए थे। उन्होंने सुंदर साथ की सेवा के लिए जब श्री जी पहुंचे होते हैं आमेर सांगानेर की तरफ, तो वहां उन्होंने क्या किया, जितने धन से भोजन आ सकता है बस उतना धन दिया और फिर बाकी का अपने पास रख लिया। कहीं ना कहीं उनको मोह था। मैं मुकुंद दास जी को जज नहीं कर रहा हूं कि मेरे, मैं मुकुंद दास जी से अच्छा हूं, ऐसा नहीं, या आप सब मुकुंद दास जी से अच्छे हैं, ऐसा नहीं है। उनका त्याग अपनी जगह पर है, लेकिन जहां बात आती है कि कोई संसार में रहते हुए भी माया से मुक्त कैसे हो सकता है और संसार छोड़ने के बाद भी किसी प्रकार का मोह कैसे हो सकता है, तो ये दो उदाहरण से हमें सीखने को मिलता है। तो माया का मतलब कहीं बाहर नहीं है। आपको कोई पूछे कि माया किसे कहते हैं, तो इसको ऐसे समझना और समझाना कि वह हर वस्तु जो हमें राज्य से दूर करे वो माया है। किसी भी रूप में हो सकता है, कई बार तो सुंदर साथ के रूप में भी हो सकता है। बुरा तो नहीं लग रहा है? जैसे आपकी ध्यान का समय है, आपकी चितवनी का समय है, राज्य को याद करने का, वाणी पढ़ने का समय है, सेवा का समय है, सत्संग का समय है। अब सुंदर साथ तो हम हर उस व्यक्ति को कहते हैं जिसने तारतम्य ले रखा है, लेकिन यदि रहनी उसकी नहीं है और वो आपको माया के काम में फंसाना चाहता है, कहता है कि चलो आज एक दिन थिएटर जाके आते हैं, आज एक दिन घूमने जाके आते हैं, चलो सामान्य रूप में तो चल जाता है, लेकिन राज्य का काम छोड़ करके, राज्य की सेवा छोड़ करके, चितवनी छोड़ करके यदि कोई सुंदर साथ भी उसे विमुख करे तो वो भी माया है कि नहीं? तो माया का मतलब हर वो व्यक्ति, वस्तु, स्थान, पदार्थ जो हमें राज्य से विमुख करे उसको कहते हैं माया। और माया कहीं अन्य जगह पर नहीं है, माया होती है हमारे मन में। कोई बाहर से घुस नहीं सकता है, कोई बाहर से आ नहीं सकती है हमारे अंदर। अब ललिता सखी कहती है कि <clears throat> मुझ देखते सैयल मेरी कईयों जीत के बाजी हारी, कि मैंने देखा और मेरे सामने ही बहुत सारी सखियां जीती हुई बाजी को हार गई, माया के बंधन में आ गई। और ये कैसे हुआ? वैसे तो बहुत सारे दृष्टांत हमने अब तक सुन रखे हैं, जान रखे। एक गोविंद भेड़े का दृष्टांत भी हमने सुना कि ये गोविंद भेड़े की मंडली है जिसमें से तीन साधु जा रहे होते हैं। दो साधु तो जैसे तैसे निकल गए, जो पिछला साधु है उसने कहा कि अब तो मैं बाहर निकल चुका हूं, एक कंबल लेकर के भाग जाता हूं, फिर कुछ नहीं होगा। लेकिन जैसे उसने कंबल पकड़ा वो फंस गया उस माया के प्रवाह में। तो कलश की वाणी में इंद्रावती जी ने माया का बल बताते हुए ऐसा लिखा है, ऐसा कहा है कि ये जो संसार रूपी भव सागर है माया, इसका प्रवाह इतना ज्यादा तेज है कि इसमें बहने के लिए आपको घुसने की जरूरत भी नहीं है। आप इसमें सिर्फ नाखून भी उस प्रवाह में डालेंगे तो भी ये पूरा आपको बहा करके लेके जाएगी, तो इतना तेज है। तो जीती हुई बाजी हारने का मतलब यह है कि हमने ज्ञान दृष्टि से राज्य के स्वरूप की कई बार पहचान भी की, श्री जी की कृपा से हमें उसी स्वरूप में राज्य का दर्शन भी हुआ, लेकिन माया का प्रवाह ऐसा था कि इतना होने के बावजूद भी हम पहचान के रास्ते में, ईमान के रास्ते में चल नहीं पाए पूरी तरह से। जैसे श्री जी दिल्ली में थे, नौतनपुरी से बिहारी जी महाराज ने तीन सुंदर साथ को समझाने के लिए भेजा, प्रेम जी, नाग जी और संग जी को। अब तीनों ने पहले क्या कहा कि हमने देखा कि श्री देवचंद्र जी तो यहां पर बैठे हुए, ऐसी चिट्ठी लेके जगह जगह पर सुंदर साथ को भेजा। फिर वहां से प्रेमदास जी तो रह गए, संग जी और नाग जी चले गए। जब नौतनपुरी पहुंचे बिहारी जी महाराज नाराज हो गए। अब उन्होंने क्या किया, अभी तक कहती है फेर ठौर ठौर पाती लिखी अपने फिरे की मत कोई लियाइयो ईमान तरफ श्री जी साहब जी। कहते श्री जी साहब की तरफ ईमान लेकर के मत आना। पहले वो बाजी जीत चुके थे जब उन्होंने पहचान की, लेकिन अब पहचानने के बाद भी यदि ईमान से डगमगा रहे हैं आप किसी के दबाव में आकर के, तो इसका मतलब यह है जीती बाजी हार जाना। इसी तरह से इस जागनी के ब्रह्मांड में आपने समर्पण भी किया, मान लो कि आपने घर बार भी छोड़ दिया राज्य के नाम पे, आपने ज्ञान ग्रहण किया, अठारह हजार सात सौ अंठावन चौपाइयां याद है, अर्थ सहित आप व्याख्या कर सकते हैं, बीतक का प्रसंग शुरू से लेकर के आखिर तक आपको याद है, आप जागनी की सेवा की राह में भी आगे निकलने लगते हैं, सब सुंदर साथ आपको जानते हैं, मानते हैं, पहचानते हैं, लेकिन इसके बाद अब आपने इस बात का अहम ले लिया, अहंकार ले लिया, बुजुर्गी ले ली कि मैं तो अब कुछ हूं, मैं सुंदर साथ में बड़ा हूं। इतने में आप जीती जीताई बाजी हार गए। समर्पण तक ठीक था, लेकिन उस समर्पण की जैसे ही क्रेडिट आपने अपने आप ली तो आप जीती बाजी हार गए। कोई दूसरा दे रहा है तो ठीक है, लेकिन जैसे ही आपने स्वयं क्रेडिट ले लिया कि मेरे द्वारा ऐसा हुआ, मैं ऐसा कर रहा हूं, तो इंद्रावती जी ने सावधान करते हुए कहा कि इन जिमी में साथ जी जिनो करी सिरदारी, पुकार पुकार पछताए चले, जीत के बाजी हारी। अब यहां पर ललिता सखी भी क्या कहती है कि मुझ देखते सैयल मेरी कईयों जीत के बाजी हारी। मैंने बहुत सारी सखियों को, बहुत सारी ब्रह्मसृष्टियों को देखा और उन्होंने मेरे देखते देखते वो जीती जीताई बाजी हार गए। किसी ने अहम लिया, अहम के वशीभूत होकर के हार गए, किसी ने लौकिक तृष्णा की काम के वशीभूत होकर के हार गए, और किसी ने परिवार के मोह के वशीभूत होकर के, क्योंकि कई बार आपने देखा, बीतक में आपने पढ़ा कि सुंदर साथ घर बार छोड़ करके सूरत से निकला, दिल्ली पहुंचा, दिल्ली पहुंच करके फिर वापस चले गए कि नहीं हमें तो घर वालों की याद आ रही है। तो इसलिए कई ऐसे प्रसंग हमने देखे वाणी बीतक के माध्यम से जिसमें सुंदर साथ जीती जीताई बाजी हार देते हैं। अब आगे ललिता सखी कहती हैं कि देखिए सुंदर साथ जी, कारी कुमत खूब कुचल ऐसी कठिन कठोर हूं नारी। मैं काली थी। काली कैसे? कि मेरे अंदर अज्ञानता की काली थी, मुझे पहचान नहीं थी, मेरी बुद्धि भी भ्रमित थी। और कुचल, कुचल मतलब क्या होता है? चल मतलब चलना, कुचल मतलब बुरी चाल थी कि मेरा जो आचरण है, मेरी रहनी, वह भी धाम धनी के हिसाब से नहीं था अथवा आत्मजागृति की राह पर नहीं थी, मैं तो माया की राह पर चल रही थी और मेरा जो हृदय है वो अत्यंत कठोर था। ये, ये ललिता सखी के अपने लिए नहीं है, क्योंकि यदि उनका हृदय पहले से इतना कठोर होता तो इतनी कृपा उन पर नहीं होती। कहते हैं ना करनी माफक कृपा, यदि ललिता सखी की करनी ऐसी होती तो उन पर कृपा नहीं होती। लेकिन हाँ, हमारी रहनी ऐसी है कि हमारा हृदय कठोर है, राज्य के लिए हृदय में प्रेम नहीं आ पाता है, पहचान होने के बावजूद भी हम उन पर ईमान नहीं ला पाते, ज्ञान दृष्टि से ईमान लाने के बावजूद भी हम समर्पित नहीं हो पाते, तो हम कठिन है, कठोर हैं। लेकिन इस ललिता सखी ने कहा कि श्री जी ने मेरी आत्मा को निर्मल करके, वैसे तो आत्मा हमेशा निर्मल ही है क्योंकि आत्मा दृष्टा मात्र है, अपवित्र कौन है? जीव, है ना। और जीव की अपवित्रता के कारण आत्मा को भी यहां पर क्या कह दिया कि आत्मा निर्मल नहीं थी, अब निर्मल किया ऐसा। वाणी कहती है जीवे आत्म अंधी करी मिल अंतस्करण अंधेर, गिरदवाए अंध इंद्रियां तीन लई आत्म को घेर। जिस आत्मा के, जिस जीव के ऊपर हमारी आत्मा विराजमान होकर के इस खेल को देख रही है, अब वही जीव अंतःकरण और इंद्रियों के माध्यम से माया में फंसा हुआ है, घुसा हुआ है। इंद्रियां क्योंकि इनका विषय ही माया का है। इंद्रियों का विषय क्या है? शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध। कि हमारी आंखें सौंदर्य को देखना चाहती है, हमारे कान अच्छी अच्छी वाणी को, अच्छे स्वर को सुनना चाहती है, हमारी जीव अच्छे रस को खाना चाहती है। इस तरह से सभी इंद्रियों की यही हालत है। तो उसके वशीभूत होकर के जीव अंधा हुआ पड़ा है इंद्रियों के सुख में, और वो सुख मिलता है तो अहंकार आता है, नहीं मिलने पर कामना होती है। इस तरह से काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के वशीभूत हुआ है। इसलिए उस जीव को कहा गया अपवित्र।
और जब आत्मा उस जीव के ऊपर विराजमान है तो आत्मा के लिए भी कहा गया कि आत्मा अभी निर्मल नहीं है, लेकिन राज्य ने उस जीव को भी निर्मल कर दिया अपनी कृपा दृष्टि से और मुझे सरलतापूर्वक पार उतार दिया। और ललिता सखी ने अंतिम में कहा कि सुंदर स्वरूप सुभग अति उत्तम, मुझ पर कृपा तुम्हारी की है धामधनी। आपका स्वरूप तो सुंदर है ही, और आपने मुझे भी कैसा बना दिया है कि मुझे सौभाग्यशाली बना दिया है कि मुझ पर अपनी कृपा की, मुझ पर अपनी कृपा दृष्टि की वर्षा की, और इसीलिए चूँकि आपने मुझे अपनी पहचान दी है, अब मैं आपके ऊपर कहती हैं, कोट बेर ललिता कुर्बानी, मेरे धनी जी कायम सुखकारी। ऐसा नहीं कि क्षणिक सुख दिया। अगर बाह्य रूप को सुंदर करने के बाद ललिता सखी के ये भाव होते तो कायम सुखकारी नहीं होता, क्योंकि बाह्य सौंदर्य तो हमेशा रहने वाला है ही नहीं। आत्मिक दृष्टि से पहचान की ललिता सखी ने चमत्कार देख करके श्री जी की पहचान नहीं की, क्योंकि चमत्कार से जो पहचान होती तो हमेशा नहीं रहती। जैसे 313 आत्माओं की जागृति हुई थी श्री देवचंद्र जी के माध्यम से, लेकिन वे वापस माया में क्यों चले गए? क्योंकि आड़ी का लीला के माध्यम से ही उनकी जागनी हुई थी, वाणी अवतरित नहीं हुई थी। तो चमत्कारी लीला से किसी की जागनी हुई होती तो इस तरह से कायम सुख की बात नहीं होती। ललिता सखी ने भले ही चमत्कार देखा, चमत्कार के माध्यम से भले ही श्री जी के स्वरूप की पहचान की, लेकिन वो पहचान अब कायम के लिए, कायम मतलब हमेशा के लिए बनी रही। उन्होंने ज्ञान दृष्टि से भी श्री जी के स्वरूप की पहचान की और आत्मिक दृष्टि से भी उनके स्वरूप की पहचान की। और पहचान करने के बाद उन्होंने कहा कि हे धामधनी, आप मेरे हैं, मैं आपकी हूँ और मैं आपके ऊपर समर्पित होती हूँ। इसीलिए कहा वारी रे वारी मेरे प्यारे। अब ये जो चौपाई है, ये प्रकरण है, सिर्फ़ बीतक के दृष्टांत को समझने के लिए नहीं है कि बीतक में ऐसा प्रसंग आया है, ललिता सखी ने ऐसा कहा है, नहीं। ये तो आज के दिन हमारे लिए, क्योंकि वाणी क्या कहती है, चरणे आए सो तो सही, पर पिछला साथ कारण वाणी कही। वो पिछला साथ कौन है? हम। क्योंकि हम बाद में आए हैं, वाणी हमारे लिए कही गई है। अब हमें तय करना है कि ललिता सखी की तरह श्री जी के स्वरूप की पहचान करके, धामधनी की पहचान करके, वाणी को आत्मसात करके समर्पण की राह पर चलना है और प्रेम के अधिकार को प्राप्त करना है, या फिर जैसे दुनिया के भक्त अपने इष्ट से, आराध्य से, देवी देवताओं से दुनिया की इच्छा व्यक्त करते हैं कि भगवान जी ये दे दो, वो दे दो, मेरी ये इच्छा पूरी कर दो, मैं आपके लिए ये करूँगा, वो करूँगा। हमें भी वैसा ही करना है कि राज जी आप हमारा ये काम कर दीजिए, हम मेहर सागर पढ़ लेंगे, आप हमारा ये काम कर दीजिए, हम विरह के प्रकरण का पाठ कर लेंगे, आप हमारा इतना काम कर दीजिए तो हम गोटा पारण रख लेंगे। इतना करना है या फिर प्रेम? क्योंकि जहाँ प्रेम होगा वहाँ पर मांग नहीं होती है। हाँ, अगर मांग होगी तो वो भी प्रेममयी मांग ही होगी, क्योंकि इंद्रावती जी ने मांगा तो क्या मांगा? प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा फेर फेर मांगू फेर, एक अवस्था में। और जब प्रेम की उच्चतम अवस्था में पहुँची तो वहाँ जाकर के तो उन्होंने कहा कि प्रेम भी नहीं मांगना है अब तो, क्योंकि जब संबंध की पहचान है तो किससे मांगना, क्यों मांगना? उन्होंने कहा इश्क मांगो या गुनाह। तो इसलिए हम सब सुंदर साथ को ललिता सखी के इस प्रसंग से समझना होगा और संभलना भी होगा कि हमें राज्य को एक सामान्य संसार के देवी देवता के तौर पर देखना है, उस भाव से उनकी भक्ति करनी है, या फिर रामधनी के स्वरूप की पहचान करके उनसे प्रेम करना है, उनको दिल में बसाना है। अभी हमारे हाथ।